साथियों इस अभ्यान का एक और लाव होगा धर्ती भी मा के समान हमारा ख्याल रखती है धर्ती मा ही हम सब के जीवन का आधार है इसलिए हमारा भी कर्तवे हैं कि हम धर्ती मा का भी ख्याल रखें मा के नाम पैड लगाने के अभ्यान से अपनी मा का सम्मान तो होगा ही होगा धर्ती मा की भी रख्षा होगी पिछले एक दसक में भारत में सब के प्रयास से वनक्षेत्र का अभूत पुर्व विस्तार हुआ है अम्रित महोत्सव के दोरान देश भर में साथ हजार से ज़्यादा अम्रित सरोगर भी बनाए गए है अब हमें ऐसे ही मा के नाम पर पैड लगाने के अभ्यान को गति देनी है मेरे प्यारे देश स्वांचियों देश के अलग-अलग हिस्सों में मंसुन तेजी से अपना रंग बिखेर रहा है और बारीस के इस मौसम में सब के घर में जिस चीज की खोज शुरू हो गई है वो है छाता मन की बात में आज मैं आपको एक खास तरग के छातों के बारे में बताना चाहता हूँ ये छाते तयार होते हैं हमारे केरला में वैसे तो केरला की संस्कूरूती में छातों का विशेश महत्व है छाते वहां कई परंपराओं और विदी विधान का एहम हिस्सा होते हैं लेकिन मैं जिस छाते की बात कर रहा हूँ वो है कार्थुम भी छाते और इन्हें तयार किया जाता है केरला के अट्टापडी में ये रंग बिरंगे छाते बहुत शांदार होते हैं और खासियत ये कि इन छातों को केरला की हमारी आदिवासी बहने तयार करती है आज देश भर में इन छातों की मांग बढ़ रही है इनकी ओनलाइन बिक्री भी हो रही है इन छातों को बट्टा लग की सहकारी कृषी सोसाइटी की देखरेक में बनाये जाता है इस सोसाइटी का नेतरुत्व हमारी नारी शक्ति के पास है महिलाओं के नेतरुत्व में अट्टा पड़ी के आदिवासी समुधाय दे एंट्रेप्रिनर्शिप की अध्भूत मिशाल पेश किये है इस सोसाइटी ने एक बैम्बू हेंडिक्राप्ट यूनिट की भी स्थापना की है अब ये लोग एक रिटेल आउटलेट और एक पारंपरिक कैफे खोलने की भी तैयारी में है इनका मकसद सिर्फ अपने चाते और अन्य उत्पाद बेचना ही नहीं है बलकि ये अपनी परंपरा अपनी संस्कृती से भी दुनिया को परिचित करा रहे हैं आज कार्थुम भी छाते किरला के छोटे से गाउं से लेकर मल्टी नेशनल कंपनियों तक का सफर पूरा कर रहे हैं लोकल के लिए वोकल होने का इससे भैतने उदारान और क्या होगा कर रहे हैं